मात्स्री नर्वदेहर गुरू को सिर्व पर रखिये चलिये आग्या माहीं कहे कवीरता दाज को तीन लोग डरना हीं इस स्वर से बड़ी है गुरू की महिमा क्योंकि गुरू ही हमें इस स्वर से साक्षात करना सिखाता है इस तरको पाने इबम समझने का रास्ता बताता है गुरु की पूजा तो हम सभी को पूरे समय करनी चाहिए लेकिन कुछ ऐसे दिवस होते हैं जो गुरु को ही समर्पित होते हैं उन में से एक है गुरु पूर्मा इस अउसर पर भाया जी समर्थ महराज के सिस्चों ने भी अपने गुरुद्यों का पूजन चरण वंदन किया ये एक ऐसे नवर्दा भक्त संत हैं जो लगभक 20 माह से निराहार रहकर नवर्दा परिक्रमा में सतत लगे हुए हैं ब्रक्चा रूपन एवं नवर्दा संरक्चान के संकल्प को लेकर इनका इतना कठे म्रद जारी है शिस्चों एवं समर्थकों को गुरु पूर्मा पर उन्होंने कहा कि गुरु ब्यक्ति नहीं गुरु सक्ति है गुरु सरीर नहीं एक तत्व है गुरु एक भाव है गुरु सद्धा है गुरु समर्पण है आपका गुरु आपके ब्यक्तित्व का परिचायक होता है कब कौन कैसे आपके लिए गुरु साबित हो यह आपकी द्रस्टी एवं मनो भाव पर निर्भर करता है गुरु प्रात्ना से मिलता है, गुरु समर्पण से मिलता है, गुरु देश्टा भाव से मिलता है, गुरु किस्मत से मिलता है, गुरु पूर्मा पर गुरु जुको सत्सत्नमन मात्स्री नर्मदेहर